जब मैं मुंबई में नया नया आया था, मेरा कोई दोस्त नहीं था, मैं किसी को नहीं जानता था और मेरा झगड़ा हो गया था किसी के साथ and I had nobody to turn to and I was hoping कि मैं दिल्ली में हूँ, मेरे माँ बाप भी नहीं थे और एक आदमी था जो अपनी जीप लेकर मेरे पास आया था।
इस एक्टर ने बॉलीवुड फिल्मों में रोमांस की परिभाषा को ही बदल के रख दिया। ये इंडस्ट्री में से उन चुनिंदा एक्टर्स में से हैं जिनके नाम के आगे डॉक्टर लगता है। जितने तेज एक्टर ये हैं उतने ही तेज ये बिजनेसमैन भी है। इनकी फ्लॉप मूवी में से भी ये पैसा कमा के ही निकलते हैं। शाहरुख की कामयाबी के बारे में जितनी भी बात करें कुछ ना कुछ छूट ही जाता है, क्योंकि उन्होंने लाइफ में इतना कुछ हासिल किया है कि उसे चंद शब्दों में बांधा नहीं जा सकता। अगर एक शब्द शाहरुख खान के लिए यूज़ किया जाए तो वो होगा बॉलीवुड के बादशाह। पूरी इंडस्ट्री शाहरुख खान को अपना दोस्त बताती है और बताएगी क्यों नहीं, शाहरुख इतने बड़े स्टार जो है। लेकिन कम ही लोग हैं इंडस्ट्री में जिन्हें शाहरुख अपना खास दोस्त मानते हैं और उसमें से एक है Sanjay Dutt. और शाहरुख मानेंगे क्यों नहीं, Sanjay Dutt ने आखिरकार शाहरुख खान को एक बार मन्नत बंगलों के बाहर पिटते पिटते बचाया था।
और एक आदमी था जो अपनी जीप लेकर मेरे पास आया था and that was Sanjay Dutt and he said if anyone touches you, you tell me. So he is my elder brother.
तो आज कब की और कैसे में हम आपको बताएंगे कि कब Sanjay Dutt ने शाहरुख को पिटते पिटते बचाया, शाहरुख क्यों पिटने वाले थे और फिर कैसे Sanjay Dutt ने सबकी छुट्टी कर दी। बात तब की है जब शाहरुख खान मुंबई में नए नए आए थे, वो स्ट्रगल कर रहे थे, उन्हें एक्टर बनना था। एक दिन शाम को ऐसे ही शाहरुख खान बैंड स्टैंड चले गए अपने मन्नत बंगलों के सामने। हालांकि वो बंगलो उस वक्त शाहरुख खान का नहीं था क्योंकि उस वक्त तो वो स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन बैंड स्टैंड पर शाहरुख खान ऐसे ही वक्त गुजारने के लिए चले गए। वहां खड़े कुछ लड़कों से शाहरुख की किसी बात पर अनबन हो गई। शाहरुख तो अकेले थे लेकिन वो लड़के बहुत सारे थे। शाहरुख के दिमाग में बात आई कि अगर इस वक्त मैं दिल्ली में होता ना तो अपने 10-15 दोस्तों को बुला के इनको ठिकाने लगा देता, लेकिन यहाँ पर तो प्रॉब्लम अलग थी। नया शहर, किसी को जानते नहीं, कोई दोस्त नहीं और अब ये प्रॉब्लम।
जब मैं मुंबई में नया नया आया था, मेरा कोई दोस्त नहीं था, मैं किसी को नहीं जानता था और मेरा झगड़ा हो गया था किसी के साथ।
माहौल गर्म ही हो गया था। लड़के शाहरुख को मारने की तैयारी में थे और इससे पहले कि वो लड़के शाहरुख पर हाथ उठाते, वहाँ अचानक एक जीप आती है और उसमें से एक अच्छी बॉडी वाला इंसान उतरता है और एक एक करके सब लड़के दूर भाग जाते हैं। और आप समझ ही गए होंगे कि वो लड़का कौन था। None other than Sanju Baba, दिल का राजा, इंडस्ट्री का सबसे अमेजिंग आदमी। उस दिन Sanjay Dutt ने न केवल शाहरुख खान की जान बचाई बल्कि शाहरुख खान को ये कहा कि अगर कभी भी तुम्हें यहाँ कोई प्रॉब्लम हो, कुछ लोग तुम्हें तंग करे तो तुम मुझे याद करना।
And I had nobody to turn to and I was hoping कि मैं दिल्ली में हूँ, मेरे माँ बाप भी नहीं थे और एक आदमी था जो अपनी जीप लेकर मेरे पास आया था and that was Sanjay Dutt and he said if anyone touches you, You tell me. So he is my elder brother.
उस टाइम शाहरुख खान कुछ भी नहीं थे, लेकिन Sanjay Dutt उस टाइम सुपरस्टार थे और इतने बड़े सुपरस्टार होने के बावजूद उन्होंने एक आम इंसान की मदद की। बस Sanjay Dutt की यही वो बात शाहरुख खान को बेहद पसंद आई और वही दिन था, तब से शाहरुख खान Sanjay Dutt को अपना बड़ा भाई मानने लगे। शाहरुख खान ने खुद ये एक शो में बताया है। दोस्तों, अगर आप भी बॉलीवुड की दुनिया का हिस्सा बनना चाहते हैं तो Bollywood Thikana आपको एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है। अगर आपको लगता है कि आप बॉलीवुड स्टोरीज लिख सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आप बॉलीवुड स्टोरीज पर वीडियो भी कर सकते हैं, तो आप अपनी 1 मिनट की वीडियो हमें नीचे दिए गए मेल आईडी पर सेंड कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको लगता है कि आप भी बॉलीवुड स्टोरीज लिख सकते हैं तो 2 मिनट की कोई भी बॉलीवुड स्टोरी की स्क्रिप्ट आप हमें हमारे मेल आईडी पर मेल कर सकते हैं। अगर आपका वीडियो या आपकी स्क्रिप्ट सेलेक्ट होती है तो आप दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर हमारे साथ एसोसिएट हो सकते हैं। तो कब, क्यों और कैसे को मैं आज यहीं पर एंड करूंगी। आज हमने आपको बताया कि किस तरह शाहरुख खान को Sanjay Dutt ने पिटते पिटते बचाया। आपको हमारी आज की ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। लाइक कीजिए हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे, साथ ही सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.